हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे JAVA Script से रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक, जैसे JAVA Script string object क्या होते हैं या Date ऑब्जेक्ट क्या होता है, JAVA Script मैथ का क्या होता है, नंबर ऑब्जेक्ट और बुलियन। इन पांच चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। ये छोटे छोटे टॉपिक हैं और एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, पीडीएफ के लिए आप हमारा प्राइम पैक खरीद सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ जाके जो आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कीजिए, वहाँ से जो आप पीडीएफ ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं JAVA Script Date ऑब्जेक्ट के बारे में। तो JAVA Script Date ऑब्जेक्ट क्यों यूज़ किया जाता है? जो वेब पेज होता है उस पर Date वगैरह डालने के लिए, ईयर, मंथ, ये सारी चीज़ें डिस्प्ले करने के लिए हम Date ऑब्जेक्ट का यूज़ करते हैं। तो पढ़ते हैं इसे। The JavaScript Date object can be used to get year, month and day. You can display a time on the web page by the help of JavaScript Date object. Okay, तो ईयर, मंथ, टाइमर, ये सारी चीज़ें हम Date ऑब्जेक्ट से वेब पेज पे सेट कर सकते हैं JAVA Script के द्वारा। Okay, you can use different date constructor to create Date object. तो Date ऑब्जेक्ट को क्रिएट करने के लिए डिफरेंट Date कंस्ट्रक्टर जो है यूज़ किए जाते हैं। It provide methods to get and set day, method, month, year, hour, minute and second. ठीक है, तो इसके द्वारा जो है हम ये सारी चीज़ों को सेट कर सकते हैं। तो फोर वेज होते हैं to create a new date object. Date object को क्रिएट करने के लिए चार तरीके होते हैं। सबसे पहले है जैसे न्यू Date, ठीक है, आगे है न्यू Date, इसमें आ जाएगा year, month, day, hours, minute, seconds और मिली सेकेंड्स। उसके बाद है न्यू Date मिली सेकेंड्स में और न्यू Date Date स्ट्रिंग में, यानी कि Date को सेट करने के ये चार तरीके होते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं न्यू Date, न्यू Date में क्या क्रिएट होगा? Create a new date object with the current date and time. New date object के द्वारा हम जो है करंट Date और टाइम को क्रिएट कर सकते हैं वेब पेज पे। Okay, note JavaScript count month from zero to eleven. तो यहाँ पर हमने जैसे सेकंड में आ, ये लिया था ना मंथ डे, तो मंथ जो काउंट करता है JAVA Script वो काउंट करता है ज़ीरो से, यानी कि वैसे बारह मंथ होते हैं लेकिन JAVA Script में ये काउंट किया जाता है ज़ीरो से लेकर इलेवन तक। तो ज़ीरो पे आ जाएगा जनवरी और इलेवन पे आ जाएगा दिसंबर। ठीक है, new date, create a new date object from a date string. तो ये न्यू Date जो है स्ट्रिंग की उसमें, यानी कि जो कैरेक्टर्स की फॉर्म होती है उसमें करता है। ठीक है, तो ये चार तरीके इसमें होते हैं। उसके बाद बात आती है JAVA Script मैथ ऑब्जेक्ट की। तो देखिए मैथ ऑब्जेक्ट क्यों हम यूज़ करते हैं। JavaScript math object allow you perform mathematical task on numbers.
ठीक है, मैथमेटिकल टास्क जो है हम परफॉर्म कर सकते हैं JAVA Script मैथ ऑब्जेक्ट के द्वारा। जैसे एक एग्जांपल लिया मैंने मैथ डॉट पाई। अब हमें पता है पाई की वैल्यू क्या होती है, तो हमें यहाँ से क्या रिटर्न होगा, पाई की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से math, uh, dot, sorry, math object से हम क्या करते हैं, मैथमेटिकल टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो इसमें देखिए कुछ मेथड्स होते हैं। जैसे सबसे पहले है मैथ डॉट राउंड। ये क्या करते हैं, अगर मैंने किसी भी डॉक्यूमेंट जो मैंने बनाया है उसमें मैंने कोई फंक्शन डाला मैथ डॉट राउंड एक्स, तो इसका क्या क्या होगा, ये रिटर्न करेगा value of x rounded to its nearest integer. अगर मैं मैथ डॉट राउंड में, देखिए मैथ डॉट राउंड में मैंने वैल्यू ले ली 4.7, तो इसके नियरेस्ट वैल्यू कौन सी जाएगी, 5 जाएगी, तो ये 5 रिटर्न करेगा। अगर मैंने ये यही फंक्शन अप्लाई किया मैथ डॉट राउंड 4.4, तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, 4 मिल जाएगा। ठीक है, तो जो नियरेस्ट वैल्यू होगी वो यहाँ से मिल जाएगी मैथ डॉट राउंड फंक्शन से। ठीक है, इसी तरीके से एक और है, देखिए math dot power, P O W, math dot power क्या करता है, रिटर्न करता है value of x to the power of y. जैसे एग्जाम्पल लिया मैंने 8 और 2, तो 8 यहाँ पे क्या है, एक्स है, और 2 क्या है, वाई। तो यहाँ पे 8 का स्क्वायर जो है हमें रिटर्न होके मिलेगा, तो ये मिल जाएगा हमें 64। ठीक है, तो इस तरीके से ये काम करते हैं। उसके बाद देखिए अगला है math dot square root. Math dot square root क्या है, तो देखिए मैथ डॉट स्क्वायर रूट 64 मैंने यहाँ पे वैल्यू ली, तो इसका स्क्वायर रूट की वैल्यू जो है वो हमें रिटर्न करेगा, और 64 किसका स्क्वायर रूट होता है, 8 का, तो हमें रिटर्न में क्या मिल जाएगा, 8 मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट जो है वो है math dot abs. Next method जो है वो क्या है, math dot A B S, यानी कि एब्सोल्यूट वैल्यू। ये क्या करेगा, it return the absolute value of x. X की एब्सोल्यूट वैल्यू जो होगी वो हमें रिटर्न करेगा, मतलब जो भी गिवन नंबर होगा, एक्स की जगह आप यहाँ पे कुछ भी मान सकते हो। ठीक है, absolute value means positive value. जैसे मैंने यहाँ पे लिया math dot A B S और यहाँ पे माइनस फोर पॉइंट सेवन लिखा, तो हमें क्या रिटर्न होके मिलेगा, पॉजिटिव वैल्यू जो है हमें रिटर्न में दी जाएगी। ठीक है, इसी तरीके से एक और मेथड है math dot C E I L. ये क्या रिटर्न करेगा, स्मॉलेस्ट इंटीजर। ठीक है, राउंड उसमें देखिए, return the value of x rounded up to its nearest, यानी कि जो भी वैल्यू मान लीजिए फ्लोट में दी होगी उसके नियरेस्ट उसकी जो अप वैल्यू होगी वो हमें ये रिटर्न करेगा। जैसे यहाँ पे 4.4 लिया, जब हम राउंड फंक्शन यूज करेंगे तो ये हमें क्या यूज करे, आ, क्या रिटर्न कर रहा था, 4 रिटर्न कर रहा था। इसी को जब हम math dot C I L function में यूज करेंगे तो ये हमें क्या करेगा, अप टू वैल्यू जो इसके नियरेस्ट होगी, तो अप टू वैल्यू इसके नियरेस्ट कौन सी है, 5 है, तो ये हमें 5 रिटर्न करेगा। तो ये दोनों में पूछ सकते हैं कि राउंड में क्या वैल्यू आएगी और इस फंक्शन के द्वारा हम इसकी क्या वैल्यू ले सकते हैं। ओके, एक इसी तरीके से मैथ डॉट फ्लोर होता है, इसमें हम डाउन वैल्यू लेते हैं।
नियरेस्ट में। जैसे यहाँ पे 4.7 था, अगर यही हम राउंड में लगाते तो हमारे पास इसकी वैल्यू रिटर्न होके हमें 5 मिलती, ठीक है। लेकिन अगर हम मैथ डॉट फ्लोर मेथड का यूज़ कर रहे हैं तो हमें इसकी वैल्यू क्या मिलेगी, rounded down to its nearest integer, जो इसके आ, नीचे इसका नियरेस्ट इंटीजर होगा उसकी वैल्यू। तो इस किससे नीचे क्या आएगा, थ्री आएगा, सॉरी फोर आएगा, तो क्या रिटर्न मिल जाएगा हमें, फोर जो है रिटर्न में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये राउंड फंक्शन से इस तरीके से थोड़े से अलग होते हैं फ्लोर फंक्शन और सी I L function, ठीक है। इसी तरीके से एक मैथ डॉट साइन होता है। मैथ डॉट साइन क्या करता है, रिटर्न करता है sine of the angle x radians में। साइन की जो वैल्यू होगी वो होगी बिटवीन माइनस वन एंड वन, और ये किसमें गिवन करते हैं, रेडियन, मतलब एंगल आपको गिवन दिया होगा ना, साइन एक्स में कोई भी एंगल डाल सकते हो, साइन सिक्सटी, साइन नाइन्टी, ठीक है, लेकिन वो वैल्यू किसके बीच में रहेगी, माइनस वन और वन के बीच में ही रहेगी। If you want to use degree instead of radians, अगर आप डिग्री यूज़ करना चाहते हैं रेडियंस की जगह तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा डिग्री को रेडियंस में। तो angle in radians, angle in degrees into pi into one eighty जो है इस तरीके से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। कोस साइन में भी देखिए क्या होगा, रिटर्न करेगा cosine of the angle x, जो भी एंगल दिया होगा उसकी वैल्यू, और जो वैल्यू होगी वो बिटवीन माइनस वन एंड वन के बीच में होगी, ठीक है। और एंगल इन रेडियंस इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। आगे मैथ मिन और मैथ मैक्सिमम। मैथ मिन और मैथ मैक्स क्या कर सकते हैं, can be use to find the lowest और highest value in a list of argument, यानी कि जो लिस्ट ऑफ आर्ग्यूमेंट है उसमें कौन सी मिनिमम वैल्यू है, कौन सी मैक्सिमम वैल्यू है, ये फाइंड करेंगे। जैसे यहाँ पे एक फंक्शन दिया मैथ मिन डॉट, इसमें देखिए अब सबसे मिनिमम वैल्यू कौन सी है, माइनस टू हंड्रेड है, तो हमें रिटर्न हो जाएगा टू हंड्रेड। यहीं पर अगर मैं लगा देती मैथ डॉट मैक्स, ठीक है, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे क्या है, वन फिफ्टी है, तो हमें रिटर्न में क्या मिल जाता, वन फिफ्टी मिल जाता। तो इस तरीके से ये परफॉर्म करता है। ओके, अगर आपको एक्सपोनेंशियल फंक्शन हम इसमें यूज करते हैं मैथ डॉट एक्सपी, तो ये क्या करता है, ये रिटर्न करता है exponential form of the given number, यानी कि जो भी नंबर गिवन होगा उसकी एक्सपोनेंशियल जो फॉर्म होगी उसको ये रिटर्न करेगा, ठीक है। लॉग हम यूज करते हैं तो वो natural logarithm of a number return करेगा, अगर हम लॉग वैल्यू यूज कर रहे हैं तो, ठीक है। रैंडम अगर हम यूज कर रहे हैं कोई मेथड तो वो हमें रिटर्न करेगा random number between zero and one, लेकिन वो रैंडम नंबर किसके बीच में होगा, जीरो और वन के बीच में होगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करता है। चलिए अब बात करते हैं हम JAVA Script नंबर ऑब्जेक्ट की। अब देखिए नंबर ऑब्जेक्ट आपने पढ़ा था <clears throat> जब हमने प्रिमिटिव और नॉन प्रिमिटिव डाटा टाइप पढ़े तो प्रिमिटिव डाटा टाइप होता है नंबर, ठीक है, तो ये वही है नंबर और स्ट्रिंग, ये प्रिमिटिव में आते हैं। लेकिन हमने क्या पढ़ा कि JAVA Script में जो भी हम चीज़ें पढ़ते हैं, एरे, नंबर, ये सारी की चीज़ें क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो वही पढ़ रहे हैं हम। JavaScript number object enable you to represent a numeric value, it may be integer और फ्लोटिंग, ठीक है, वो जो वैल्यू होगी न्यूमेरिक वो फ्लोटिंग भी हो सकती है, इंटीजर भी हो सकती है। JavaScript number object follows I triple E standard to represent the floating point numbers. तो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स को दिखाने के लिए JAVA Script किसको फॉलो, किस स्टैंडर्ड को फॉलो करता है, आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड को फॉलो करता है। By the help of number constructor you can create number object in JavaScript. तो देखिए नंबर ऑब्जेक्ट जो हम क्रिएट कैसे कर सकते हैं JAVA Script में, नंबर कंस्ट्रक्टर को यूज करके हम इसको कर सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल दिया, वेरिएबल एन इक्वल टू में डाल दिया न्यू नंबर और यहाँ पे हमने वैल्यू असाइन कर दी। If value can't be converted to number, अगर हमारी वैल्यू कन्वर्ट नहीं होती है नंबर में तो इट क्या रिटर्न कर देगा ये, नॉट ए नंबर, ठीक है। तो हमें क्या रिटर्न होगा, it returns nan, not a number जो है हमें रिटर्न हो जाएगा। That can be checked by is nan method. ये किसके मेथड के द्वारा चेक किया जाता है, नैन मेथड के द्वारा चेक करते हैं, N N. You can direct assign a number to a variable also, direct assign भी कर सकते हैं हम नंबर वेरिएबल को, ठीक है। जैसे यहाँ पे वेरिएबल एक्स था, मैंने यहाँ पे एक वैल्यू डाल दी 102, ये इंटीजर वैल्यू हो गई, ठीक है। वेरिएबल वाई में हम मैंने जो है डायरेक्ट असाइन कर दी तो ये फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू होगी, ये एक्सपोनेंट वैल्यू हो जाएगी, इसकी जो आउटपुट आएगी वो क्या आएगी, ये आ जाएगी। वेरिएबल एन में मैंने न्यू नंबर डाला 16, ठीक है, तो integer value by number object, इस तरीके से भी हम पास कर देते हैं, ठीक है। तो ये इसकी आउटपुट आ जाएगी हमारे पास। उसके बाद आते हैं JAVA Script नंबर कांस्टेंट। तो देखिए इसमें भी होते हैं नंबर कांस्टेंट। सबसे पहले मिन वैल्यू, मिन वैल्यू क्या रिटर्न करती है, लार्जेस्ट मिनिमम वैल्यू। क्या रिटर्न कर रही है, largest minimum value. Max value return करेगी लार्जेस्ट मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है। फिर है पॉजिटिव इन्फिनिटी, रिटर्न करेगी positive infinity overflow value. Negative infinity return करेगी negative infinity overflow value. Nan क्या होगा, रिप्रेजेंट करेगा not a number value. Okay, उसके बाद JAVA Script के नंबर मेथड्स में देखिए इसके मेथड्स कौन कौन से होते हैं। इज फाइनाइट अगर हम यूज करते हैं तो ये डिटरमाइन करता है whether the given value is a finite number. Is integer use कर रहे हैं तो डिटरमाइन करता है कि जो गिवन वैल्यू है वो क्या इंटीजर है। पार्स फ्लोट क्या करता है, कन्वर्ट करता है गिवन स्ट्रिंग को फ्लोटिंग पॉइंट नंबर में। वो जो भी स्ट्रिंग गिवन होगा उसको फ्लोटिंग पॉइंट में चेंज कर देता है पार्स फ्लोट। पार्स आईएनटी क्या करता है, जो भी गिवन स्ट्रिंग होगा उसको इंटीजर नंबर में कन्वर्ट करता है।
ठीक है। टू एक्सपोनेंशियल है, ये रिटर्न करता है string that represent exponential notation of the given number. To fixed, it returns the string that represent a number with exact digit after a decimal point. ठीक है, एग्जैक्ट डिजिट बताता है, ये रिप्रेजेंट करता है। Okay, to precision, to precision क्या रिटर्न करता है? String represent a number of specified precision. String क्या है? Returns the given number in the form of string. तो जो नंबर, uh, गिवन होगा उसको रिटर्न करेगा स्ट्रिंग की फॉर्म में। ठीक है, उसके बाद जो लास्ट आता है वो आता है JavaScript Boolean. JavaScript Boolean क्या एक object that represent value in two state. तो बुलियन में हमने दो चीजें पढ़ी थी, ट्रू या फॉल्स। कंडीशन में हम यूज करते हैं। तो you can create the JavaScript Boolean object by Boolean constructor. इसको हम किससे दिखा सकते हैं? बुलियन कंस्ट्रक्टर से। तो जैसे मैंने डाला बुलियन बी न्यू बुलियन और यहाँ पर हम वैल्यू पास करेंगे। ओके, देखिए डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है JavaScript Boolean ऑब्जेक्ट की? जब हम कोई कंडीशन डाल ही नहीं रहे हैं तो डिफॉल्ट वैल्यू क्या आएगी JavaScript Boolean ऑब्जेक्ट की? फॉल्स आएगी। ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ओके, चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। स्क्रिप्ट हो लिया, डॉक्यूमेंट डॉट राइट टेन, अगर लेस देन है ट्वेंटी से तो ट्रू आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से क्या मिल जाएगा? ट्रू। अगर टेन लेस देन है फाइव से तो यहाँ से फॉल्स आ जाएगा। तो इस तरीके से दिखाया जाता है ट्रू, मतलब कंडीशन कैसे लगती है। इसमें देखिए JavaScript Boolean की प्रॉपर्टीज देखें अगर हम, तो सबसे पहले इसकी प्रॉपर्टी जो है वो है कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर क्या रिटर्न करती है, क्या वैल्यू आती है? Return the reference of Boolean function that created Boolean object. Prototype क्या करता है? Enable you to add properties and method, कि हम ऐड कर सकते हैं प्रॉपर्टी और मेथड को, जो बुलियन प्रोटोटाइप है उसमें हम इन प्रॉपर्टीज और मेथड्स को ऐड कर सकते हैं प्रोटोटाइप प्रॉपर्टी के द्वारा। ठीक है, बुलियन मेथड्स होते हैं जैसे टू सोर्स है तो ये रिटर्न करता है source of Boolean object as a string. To string कर रहे हैं तो ये कन्वर्ट करता है बुलियन को स्ट्रिंग में, और वैल्यू ऑफ है तो ये कन्वर्ट करता है other type into Boolean. Okay, उसके बाद लास्ट है JavaScript स्ट्रिंग भी रह गया था, सॉरी। तो देखिए JavaScript स्ट्रिंग क्या है, एक ऑब्जेक्ट है जो रिप्रेजेंट करता है सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर। तो ये हमने पढ़ा था, इसको हम डबल कोट में भी दिखा सकते हैं, सिंगल कोट में भी दिखा सकते हैं। इसको दिखाने के भी दो तरीके होते हैं, two ways to create string in JavaScript. एक है स्ट्रिंग लिटरल और दूसरा है स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट। स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट में हम यूजिंग करें, यूज करेंगे न्यू कीवर्ड का। स्ट्रिंग लिटरल वही है, डबल कोट्स में दिखाते हैं, सिंटैक्स दिया गया है। जैसे स्क्रिप्ट टैग मैंने शुरू किया, वेरिएबल में डाला मैंने स्ट्रिंग नेम, तो यहाँ पे आ जाएगी स्ट्रिंग की वैल्यू और स्क्रिप्ट को बंद कर दिया। तो ये हो जाता है बाय स्ट्रिंग लिटरल, जहाँ पे हम डबल कोट्स का यूज़ करते हैं। एक बाय स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट है यूजिंग न्यू कीवर्ड, तो इसके लिए हम न्यू कीवर्ड का यूज़ करते हैं। तो मैंने जैसे वेरिएबल स्ट्रिंग नेम, नेम लिया और न्यू स्ट्रिंग में डाल दिया स्ट्रिंग लिटरल। तो here new keyword is use to create instance of string. तो इंस्टांस ऑफ स्ट्रिंग क्रिएट करने के लिए हम न्यू कीवर्ड का यूज़ करते हैं। ओके, तो छोटे-छोटे टॉपिक थे ये, ये हमने कवर कर लिए हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो इंपॉर्टेंट है, डोम पढ़ेंगे उसमें क्या होता है, और उसके बाद जो है कंप्लीट ही हो जाएगा सिलेबस, अ, ठीक है, क्योंकि इतना ही पूछा जाएगा, वैसे तो और भी बहुत सारी चीज़ें होती है JAVA Script में, लेकिन बट हमें अपने जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है कि क्या-क्या चीज़ें जो है वहाँ पे पूछी जा सकती हैं। ठीक, तो डोम पढ़ेंगे, data document object model, last lecture होगा डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल का। उसके बाद हम देखेंगे, आ, इससे जो एमसीक्यू बनते हैं वो देखेंगे नेक्स्ट, उससे नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you so much. Video अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा।